जानिए सप्ताह के किस दिन बाल धोने से बढ़ती है सुंदरता और दूर होती है आर्थिक तंगी। हिंदू धर्म में बाल से लेकर नाखून तक से जुड़ी कई मान्यताएं हैं। ऐसा माना जाता है कि हफ्ते में कुछ दिन ऐसे होते हैं जिस दिन बाल काटना या धोना बेहद अशुभ होता है। इसके अलावा नाखून काटने के लिए भी अलग अलग दिन होते हैं। कहते हैं यदि इन नियमों का पालन किया जाए तो व्यक्ति के जीवन में खुशहाली आती है और बरकत भी होती है। साथ ही ऐसा करने से जातक की खूबसूरती भी बढ़ जाती है कि सप्ताह के किस दिन बाल धोने से आपके जीवन पर शुभ अशुभ प्रभाव पड़ता है। सोमवार के दिन सुहागिन औरतों को बाल धोने से बचने बचना चाहिए। कहते हैं यदि सोमवार के दिन कोई भी शादीशुदा औरत अपने बाल धोती है तो उसके परिवार में कलह बढ़ता है, साथ ही हर कार्य में बाधा आती है। वहीं कुंवारी लड़कियां इस दिन अपने केश धो सकती हैं। मंगलवार मंगलवार के दिन शादीशुदा औरतों के साथ कुंवारी लड़कियों को भी अपने बाल नहीं धोने चाहिए। कहते हैं ऐसा करने से जीवन में नकारात्मकता आती है और शुभ कार्यों में भी रुकावट पैदा होती है। बुधवार बाल धोने के लिए बुधवार का दिन बहुत ही शुभ माना गया है। इस दिन कुंवारी लड़कियों के अलावा शादीशुदा महिलाएं भी अपने बाल धो सकती हैं। इसके अलावा पुरुष भी अपने बालों को धो सकते हैं। कहते हैं इस दिन बाल धोने से सुख समृद्धि आती है, साथ ही धन धान्य की कमी नहीं रहती है। व्यापारियों का कामकाज भी बढ़ता है। गुरुवार कहते हैं गुरुवार के दिन कभी भूलकर भी बाल नहीं धोने चाहिए। यदि इस दिन कोई बाल धोता है तो उसे आर्थिक तंगी झेलनी पड़ती है, साथ ही स्वास्थ्य संबंधित परेशानी भी होती है। ऐसा माना जाता है कि गुरुवार के दिन बालों को धोने से उम्र भी कम होती है। शुक्रवार शुक्रवार के दिन बाल धोने से माता लक्ष्मी की कृपा बरसती है और आर्थिक तंगी दूर होती है। इसके अलावा शुक्र देव का भी मेहरबान रहते हैं। ऐसा माना जाता है कि इस दिन बालों को धोने से जातक की सुंदरता भी बढ़ती है। शनिवार सुहागिन औरतों को शनिवार के दिन बाल नहीं धोने चाहिए। कहते हैं ऐसा करने से शनिदेव रुष्ट होते हैं और जीवन कष्टों से भर जाता है।